नमस्कार दोस्तों, Kiran की रसोई में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ पालक और पोहे की बिल्कुल नई रेसिपी। तो इसे कैसे बनाते हैं, इसको आपको मेरी वीडियो देखनी पड़ेगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए बनाते हैं इसे। तो सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और एक कप हम इसमें पोहा डाल लेते हैं और पोहे को दो से तीन पानी से अच्छे से धो लेते हैं। तो हाथों से इस तरह से मलते हुए अच्छे से देखिए हमने धो के पानी नि, पानी निकाल लिया है। तो अब हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे और यहाँ पर लेंगे मिक्सी जार और यहाँ पर ले लिया हमने लहसुन ढेर सारा, आधा चम्मच जीरा, पाँच से छः हरी मिर्च और एक प्याज हमने काट लिया है। इन सबको डाल के मिक्सर में और इसे पीस लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए हमने पीस लिया है। तो एक चलिए एक कटोरी में निकाल लेते हैं इसे। तो यहाँ आ गए हम पोहे के पास। तो देखिए हमारा पोहा जो है बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है, तो हमें ऐसे ही चाहिए। तो चलिए अब हम इसमें डाल देंगे 100 ग्राम पालक ले लिया है, उसको अच्छी तरह धो के हमने काट लिया बारीक, इसको डाल देते हैं। आधा कप हम इसमें बेसन डालेंगे। अब जो हमने मसाला पीस रखा था उसको डाल देते हैं। आधा चम्मच हम इसमें अमचूर पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, थोड़ा सा हींग डालेंगे और इनको हाथों से अच्छे से मिला लेते हैं। तो पानी वगैरह हम कुछ नहीं डालेंगे क्योंकि पालक में ऑलरेडी पानी होता है। तो इस तरह से देखिए हमने मिला लिया है। तो इस तरह से हाथों में उठाएँगे और इस तरह से दोनों हाथों से दबाते हुए अंडे के शेप में हम इसको बना लेते हैं। और इस तरह से देखिए हमें बनानी है। तो बाकी भी इसी तरह बना लेते हैं और चलते हैं गैस के तरफ। तो हमने गैस पर देखिए एक लीटर पानी डाल दिया है कढ़ाई में और बिल्कुल गर्म हो गया है। तो इसके ऊपर इस तरह से छन्नी रख लेंगे। इसको हमने हल्का सा तेल भी लगाया है। तो इस तरह से रखते हुए इसको एक एक करके हम रखेंगे और थोड़ा सा हम डिस्टेंस बना के रखेंगे इसे। अब हम इसको इसी बराबर के कोई भी ढक्कन ले लीजिए। यहाँ पे हमने थाली लिया है और 10 से 15 मिनट के लिए ढक के रख देते हैं। तो यहाँ पे देखिए 10 से 15 मिनट हो गया है। तो आइए इसे खोल के देखते हैं। तो वैसे तो ये सेट हो गया है, तो हमें कैसे पता चलेगा अंदर तक सेट हुआ कि नहीं। तो इस तरह से टूथपिक ले लें या चाकू ले लें। तो देखिए हमारे टूथपिक में बिल्कुल लग नहीं रहा है। तो ये हमारा बिल्कुल पक गया है। तो चलिए इसे ठंडा कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ठंडा कर लिया है बिल्कुल। तो इसको हम काट लेते हैं।
तो इस तरह से चाकू लेंगे और इसे काट लेंगे। तो हमें इस तरह से काटनी है। आप मोटा और पतला अपने हिसाब से रखें। तो चलते हैं गैस की तरफ़। हमने गैस पे पैन रख लिया है और बिल्कुल लो फ्लेम पर रखा है। तो ये एक चम्मच हम तेल डालेंगे, आधा चम्मच हम इसमें सरसों दाना डालेंगे, आधा का छोटा चम्मच हम इसमें पाउडर डालेंगे और एक चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे, थोड़ा सा कसूरी मेथी डालेंगे और इनको अच्छी तरह चटकने तक इसे चलाते हुए इस तरह से फैला लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने अच्छी तरह फैला लिया है। तो एक एक करके इसको डाल देते हैं पालक और पोहे का जो हमने बनाया है और इसे एक तरफ़ सिकने देते हैं दो से तीन मिनट। तो दो से तीन मिनट हो गया है। तो आइए इसे पलट लेते हैं और दूसरी तरफ़ भी सिकने देते हैं। तो ये देखिए दूसरी तरफ़ भी सिक गया है। तो गैस को बंद कर देते हैं। तो आइए इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। इसे आप रोटी या पूड़ी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। आप चाहे तो इसे चाय के साथ भी ले सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद मेरी वीडियो देखने के लिए।